दोस्तों बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की video में हम बात करने वाले हैं WhatsApp की जो न्यू पॉलिसी है उसके अपडेट के ऊपर। दोस्तों आप में से भी सभी लोगों के अंदर ये डाउट होगा, ये सवाल होंगे कि WhatsApp ने जो अपनी नई पॉलिसी जो अपडेट करी है उसके अंदर क्या होगा। दोस्तों ऐसे कि बहुत सारे क्वेश्चन उठे हुए थे, बहुत सारे सवाल, बहुत सारे यूट्यूब पर भी वीडियो मौजूद हैं जिसके अंदर ये कहा गया है कि या बताया गया था कि क्या आपका डाटा अब चोरी हो जाएगा या इधर से उधर पहुँच जाएगा, या हमें भी अपनी चिंता होती थी, मुझे भी बहुत टेंशन होती थी कि क्या होगा, WhatsApp कहीं बंद तो नहीं हो जाएगा, क्या हमारे पर्सनल डाटा को कोई और तो नहीं देखेगा या सुनेगा, या हमारी जो भी चैट है वो कहीं इधर उधर लीक तो नहीं हो जाएगी। और ऐसा भी कह रहे थे कि जो WhatsApp क्योंकि Facebook ने खरीद Facebook ने खरीद लिया है WhatsApp को, तो ऐसा भी हमें लग रहा था कि हमारा जो पर्सनल डाटा होगा वो अब हमारा ना रहकर वो Facebook के पास भी पहुँच जाएगा। तो दोस्तों आपने भी आप में से बहुत सारे लोगों ने जब WhatsApp ने अपडेट दिया था या अब WhatsApp जो इस तरह की जो आप WhatsApp चलाने के बाद आपसे कुछ एक्सेप्टेंस मांग रहा होगा तो आपने कर भी दिया होगा, और बहुत लोगों ने तो पढ़ा भी होगा लेकिन बहुतों ने पढ़ा भी नहीं होगा। तो बहुत से डाउट आपके मन के अंदर थे कि क्या WhatsApp अब क्या करने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको यही इस video में बताऊंगा कि WhatsApp की जो नई जो अपडेट जो उन्होंने किया था या जो उनकी नई जो प्राइवेसी एक जो सेटिंग उनकी आई थी, जो एक अपडेशन आया था, उसके अंदर अब WhatsApp ने भी क्लियर कर दिया है कुछ चीज़ों को जो हमारे अंदर डाउट बने रहते थे। तो यहाँ पर हम यही देखेंगे और आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो का पूरा देखिए। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन के ऊपर ये WhatsApp मैंने खोला हुआ है और खोलते ही सिर्फ यही मैसेज आ रहा है कि इसको पहले मैं एक्सेप्ट कर लूँ। ये उनकी जो नई जो उन्होंने जो अपडेट किया है प्राइवेसी सेटिंग को, तो उसी के लिए अपडेशन मांग रहा है। तो मैंने अभी इसको अपडेट नहीं किया था, लेकिन मैं आपके सामने ही इसको अपडेट करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि यहाँ पर WhatsApp हमें बता क्या रहा है। दोस्तों क्योंकि जो हमारे मन के अंदर जो डाउट रहते थे, यहाँ पर WhatsApp ने उन्हें पूरा क्लियर करने का यहाँ पर कोशिश करी है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं कि WhatsApp ने यहाँ पर क्लियरली कहा है कि वी कांट रीड और listen to your personal conversation, यानी कि हम आपके पर्सनल जो आपकी जो बातें हैं उनको ना ही हम आ, सुन सकते हैं और ना ही यहाँ पर हम उन्हें पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये सबसे बड़ा डाउट होता था हमारे मन में कि कहीं हमारा डाटा या हमारी बातों को WhatsApp कहीं सुन तो नहीं लेगा, देख तो नहीं लेगा या इधर उधर चोरी तो नहीं कर लेगा। तो उन्होंने यहाँ पर क्लियर कर दिया है कि वो यहाँ पर आपके पर्सनल कन्वर्सेशन या पर्सनल बातों को ना ही देख सकते हैं ना ही वो सुन सकते हैं। उसके आगे देखिए यहाँ पर ये उन्होंने बिजनेस चैट के बारे में भी किया है, लिखा हुआ है कि we are making it easier to chat with business to ask question and get quick answers. ठीक है, तो देखिए यहाँ पर chatting with business is optional, यहाँ पर उन्होंने बोला गया है कि ऑप्शनल है, इसमें भी आपको कोई डरने वाली बात नहीं है। ठीक है, और नीचे देखिए एक ऑप्शन और आपको यहाँ पर मिलेगा कि it is our responsibility to explain what we are changing.
तो यहाँ पर WhatsApp ने क्लियर कर दिया है कि ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इसे एक्सप्लेन करना कि हम क्या चेंज कर रहे हैं और क्या नहीं, क्योंकि जब भी कोई नई अपडेट आता है तो तरह-तरह की अफवाहें मार्केट में उड़ने लग जाती है। तो यहाँ पर WhatsApp को भी यही लगा कि उनको खुद सामने आकर अपनी बातें रखनी चाहिए, इसीलिए इस तरह की जो चीज़ें आपको पहले कभी देखने को नहीं मिली होगी। तो यहाँ पर WhatsApp ने एक यहाँ पर क्लिक भी दिया हुआ है कि अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए इस बारे में तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। मैं यहाँ पर आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ, तब तभी मैं इसको धीरे-धीरे आपको यहाँ पर समझाऊंगा, ठीक है, और ताकि आपके भी मन में से डाउट निकले और आप भी बेहिचक WhatsApp को ठीक से चला पाएँ। देखिए अब यहाँ पर नीचे जाकर इसके अंदर पढ़ेंगे, लेकिन हम जो खास चीज़ें हैं वो हम यहाँ पर पढ़ना चाहेंगे, ठीक है। तो देखिए नीचे यहाँ पर इन्होंने क्लियर कर दिया है कि what what is not changing, मतलब क्या नहीं बदला WhatsApp में। तो the privacy and security of your personal chat आपकी फैमिली और फ्रेंड के साथ विल नेवर चेंज, ठीक है। ये क्लियर इन्होंने कह दिया है कि आपकी फैमिली और फ्रेंड के साथ जो आपकी जो पर्सनल बातें या चैट थी उनकी सिक्योरिटी और उनकी प्राइवेसी कभी भी चेंज नहीं हुई और ना ही होंगी, ठीक है। यहाँ पर WhatsApp ने ये भी चीज़ क्लियर कर दी है और यहाँ पर भी ये क्लियर कर दिया है कि यू आर इन कंट्रोल, मतलब आपके पास पूरा कंट्रोल है कि आप बिजनेस अकाउंट के अंदर अपना नंबर किसी को शेयर करना चाहो या ना चाहो, वो पूरी कंट्रोल आपके पास ही है। उसके अंदर फेसबुक कुछ भी नहीं, सॉरी WhatsApp कुछ भी नहीं कर सकता। तीसरे नंबर पे इन्होंने यहाँ पर भी क्लियर कर दिया है कि your acceptance of the new term and services, यानी कि जो ये WhatsApp की जो नई जो टर्म एंड सर्विस है इसकी जो आप एक्सेप्ट जो आप इसको करोगे तो इसका मतलब ऐसा कभी भी नहीं होगा कि ये डाटा आपने अलाउ कर दिया है पेरेंट कंपनी इनकी जो फेसबुक है उनको बेचने के लिए, ऐसा नहीं है। आपने अगर इसको एक्सेप्ट कर भी लिया है तब भी आपने इन्हें परमिशन नहीं दी है आपका पर्सनल डाटा फेसबुक के पास पहुंचाने के लिए। तो यहाँ पर एक तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर कर दी है WhatsApp ने, और उसी के साथ जो देखिए और जो दूसरी चीज़ें यहाँ पर आप पूरी डिटेल आपको यहाँ पर पड़ जाएगी। देखिए पूरा इन्होंने यहाँ पर दिया है कि हम यहाँ पर आपकी जो पर्सनल या प्राइवेसी से जो रिलेटेड जो सिक्योरिटी सेटिंग्स कुछ भी थी उनके अंदर कुछ भी चेंजेस नहीं हुए हैं और ना ही आगे होंगे। तो दोस्तों अगर आपने इसको एक्सेप्ट कर लिया है तो भी आपको डाउट रखने की ज़रूरत नहीं है अपने मन में, अगर नहीं भी रखा है तो आप इसे एक्सेप्ट कर लीजिए क्योंकि ये बहुत ही काम की सेटिंग है। तो दोस्तों ये आपका डाउट क्लियर करने के लिए मैंने यहाँ पर वीडियो बनाई कि बहुत से लोग WhatsApp के बारे में अफवाह उड़ा रहे थे, तो ऐसी कोई बात नहीं है। आपकी जो पर्सनल कन्वर्सेशन चैट वगैरह थी वो अभी भी सिक्योर है पहले की तरह ही, तो आप बेधड़क WhatsApp को यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर कोई सवाल हो तो हमसे पूछ सकते हैं, और वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।